Hello friends, welcome to scientech biology. आप सभी व्यूअर्स को हमारे इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए thank you. हमसे सीधे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन के सामने ज्वाइन बटन को क्लिक कर आप हमारे इस चैनल का मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। सभी प्रेगनेंसी तब शुरू होती है जब एक स्पर्म एक एग को फर्टिलाइज करता है। इस फर्टिलाइज्ड एग को जायगॉट कहा जाता है। जायगॉट बनने के 6 से 8 दिन के बाद ब्लास्टुला का यूटेरस में इम्प्लांटेशन होता है और प्रेगनेंसी की शुरुआत होती है। आमतौर पर एक फीमेल एक समय में केवल एक ही बच्चे को जन्म देती है, लेकिन कभी-कभी एक ही समय में एक से अधिक बच्चे का जन्म भी होता है। एक मदर द्वारा एक से अधिक बच्चे की डिलीवरी को मल्टीपल बर्थ कहा जाता है। आमतौर पर मल्टीपल बर्थ के मामले में दो बच्चे का जन्म होता है और जिन व्यक्तियों का जन्म इस तरह से होता है उसे Twins कहा जाता है। मल्टीपल बर्थ में अप्रॉक्स 90% Twins बच्चों का ही जन्म होता है। मल्टीपल बर्थ के मामले में बेबी की संख्या 3, 4, 5 या इससे भी अधिक हो सकती है। जनरली Twins दो टाइप के होते हैं, पहला आइडेंटिकल और मोनोजाइगोटिक Twins और दूसरा फ्रैटर्नल और dizygotic twins. Identical twins. Identical twins को मोनोजाइगोटिक Twins भी कहा जाता है, जिसका मतलब है एक फर्टिलाइज्ड एग। identical twins का फॉर्मेशन तब होता है जब एक एग्स को हमेशा की तरह एक स्पर्म्स द्वारा फर्टिलाइज किया जाता है, लेकिन अगर फर्टिलाइज्ड एग कुछ ही समय के बाद स्प्लिट होकर दो एग्स में डिवाइड हो जाता है तो यह दो डिवाइडेड एग दो आइडेंटिकल बच्चे को फॉर्म करता है। सिंस इन बेबी का बर्थ एक ही एग और स्पर्म्स के फर्टिलाइजेशन से होता है, इनके क्रोमोसोम 100% आइडेंटिकल होते हैं। इसका मतलब यह है कि वे एक ही जेंडर के और एक ही जेनेटिकल कैरेक्टर जैसे सेम आई कलर और सेम हेयर कलर वाले होंगे। जनरली identical twins भी तीन टाइप्स के हो सकते हैं। लगभग 1/3 identical twins फर्टिलाइजेशन के तुरंत बाद अलग हो जाते हैं और पूरी तरह से सेपरेट identical twins को फॉर्म करते हैं, जिनमें fraternal twins की तरह अलग-अलग प्लेसेंटा होता है।
जबकि अदर टू थर्ड वोम्ब के वॉल से अटैच होने के बाद अलग हो जाते हैं, जिसके कारण वो एक ही प्लेसेंटा को शेयर करते हैं, लेकिन एमनियन अलग अलग होता है। इस तरह के identical twins को मोनोकोरियोनिक Twins भी कहा जाता है। इसके अलावा ऐसे बहुत कम identical twins होते हैं जिनमें एम्ब्रायो यूटेरस में इम्प्लांट होने के बहुत बाद डिवाइड होता है। ऐसे में ये एक ही एमनियन और एक ही प्लेसेंटा को शेयर करते हैं। इस तरह के identical twins को मोनो एमनियन identical twins कहते हैं। हालांकि एक जैसे identical twins के जिन समान होते हैं, लेकिन वे हमेशा एक जैसे नहीं दिखते। इसका कारण यह है कि बच्चों के हेल्थ और डेवलपमेंट को न केवल जिन से बल्कि वोम्ब में और जन्म के बाद एक्सपीरियंस द्वारा भी आकार दिया जाता है। Fraternal twins. Fraternal twins का दूसरा नाम डाइजैगोटिक Twins है, जिसका मतलब है दो फर्टिलाइज्ड एग या फिर दो जाइगोट। Fraternal twins का फॉर्मेशन तब होता है जब एक मदर में ओवरी से दो एग्स रिलीज होता है और ये दोनों एग्स अलग अलग स्पर्म से फर्टिलाइज्ड होता है। सिंस fraternal twins दो डिफरेंट एग्स और स्पर्म्स के फर्टिलाइजेशन से आते हैं, वे किसी भी अन्य सिबलिंग की तरह अपने क्रोमोसोम्स का लगभग 50% ही पार्ट शेयर करते हैं। इसका मतलब यह है कि वे सेम या डिफरेंट जेंडर्स के हो सकते हैं। pregnancy के दौरान डेवलपिंग बेबीज को अम्बिलिकल कॉर्ड और प्लेसेंटा के माध्यम से अपनी मां से ऑक्सीजन और भोजन मिलता है। Fraternal twins में अलग अलग प्लेसेंटा और अम्बिलिकल कॉर्ड होती है। Fraternal twins को dichorionic twins भी कहा जाता है। फॉर हेल्थ रीजन यह जानना अच्छा है कि Twins आइडेंटिकल है या फ्रैटर्नल। यह पता लगाने के लिए कि Twins आइडेंटिकल है या नॉन आइडेंटिकल, आप अपने बच्चों के जन्म के बाद जेनेटिक टेस्ट करवा सकते हैं। इस टेस्ट को जाइगोसिटी टेस्ट कहते हैं। मोस्टली twins pregnancy दो हेल्दी बच्चों के जन्म के साथ समाप्त होती है, बट कभी-कभी फर्टिलाइजेशन के दौरान या अर्ली स्टेज ऑफ pregnancy में अनयूजुअल इवेंट्स होती है, जिसके कारण यूनिक Twins का जन्म होता है, जैसे कि mirror image twins, conjoint twins और parasitic twins. Mirror image twins यह identical twins का एक सब टाइप है जो तब होता है जब फर्स्ट वीक के जगह फर्टिलाइजेशन के सात से बारह दिन के बाद एग स्प्लिट हो जाती है। इस समय तक ग्रोइंग एम्ब्रायो पहले से ही लेफ्ट और राइट साइड को डेवलप कर चुका होता है। ये identical twins एक दूसरे के मिरर इमेज के समान होते हैं। एग्जाम्पल के लिए यदि एक Twins राइट हैंडेड है तो दूसरा लेफ्ट हैंडेड हो सकता है। Conjoined twins. Conjoined twins भी एक टाइप्स का identical twins है जो फिजिकली एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। Conjoined twins तब बनता है जब या तो एक फर्टिलाइज्ड एग पूरी तरह से स्प्लिट नहीं हो पाता या फिर कंप्लीटली स्प्लिट होने के बाद एक बार फिर से जुड़ जाता है। ये जुड़ाव बॉडी के किसी भी हिस्से से हो सकता है, but most commonly chest, abdomen, head और ट्रंक से जुड़े हुए होते हैं।
Parasitic twins. Parasitic twins एक प्रकार का कॉन्जॉइंट Twins होता है जहां एक छोटा Twins बड़े पर निर्भर होता है। इसमें छोटा Twins पूरी तरह से नहीं बन पाता और इसमें इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स भी नहीं हो सकते, जैसे कि फुली फॉर्म्ड ब्रेन या फिर fully formed heart. Multiple fetus pregnancy को समटाइम्स हाई रिस्क कंसीडर किया जाता है क्योंकि इनमें बहुत सारे डिफिकल्टीज हो सकती है, जैसे कि preterm labour and birth. Approx 60% twin birth case में डिलीवरी 36 से 38 वीक में ही हो जाता है। गेस्टेशनल हाइपरटेंशन। मल्टीपल pregnancy में मदर का ब्लड प्रेशर अप्रॉक्स दो गुना बढ़ जाता है। एनीमिया। ब्लड लॉस और एनीमिया मल्टीपल pregnancy में कॉमन फिनोमिना है। बर्थ डिफेक्ट। मल्टीपल pregnancy में Twins या ट्रिपलेट्स में कॉन्जेनिटल एबनॉर्मेलिटीज जैसे heart defect, neural defect, gastrointestinal defect का चांसेस बढ़ जाता है। Caesarean delivery. Abnormal fetal position के कारण मल्टीपल pregnancy में सिजेरियन डिलीवरी का चांसेस भी बढ़ जाता है। Less amniotic fluid. Multiple pregnancy में यदि Twins प्लेसेंटा शेयर करता है तो एमनियोटिक फ्लूइड एबनॉर्मेलिटी का चांसेस भी बढ़ जाता है। नेचुरली 250 pregnancy में से एक pregnancy में Twins का जन्म होता है। Infertility treatment, ovulation stimulating medicine, older age और कुछ अन्य फैक्टर मल्टीपल pregnancy के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आपकी एज, हेरिडिटी या प्रीवियस pregnancy का हिस्ट्री identical twins होने के आपके चांसेस को नहीं बढ़ाता, लेकिन आपके fraternal twins होने की पॉसिबिलिटीज को जरूर बढ़ाता है। इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट से आइडेंटिकल और फ्रैटर्नल दोनों टाइप्स के Twins का होने का चांसेस बढ़ जाता है। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।